है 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 वर्ट्स पीपल क्या हाल है आज का गिटार लेशन है इन्नी सोनी फ्रॉम दा मुवी साहू इसमें आपको कैपो लेशन देने वाला हूं बहुत ही इजी सौंग है इसमें आपको इंट्रो रिदम और कॉड्स बताने वाला हूं गाइस तो चलिए शुरू करते हैं सबस कैसे प्लेयर रखाएं ओके गाइस तो इंट्रो कुछ यूँ है आपके सबस्क्राइब क्या करना है कि आपने 5 फ्रेटेल पहर हैं अपनी मिडल फिंगर से फर्स्ट अपर करता है यह वacyj करना है यह पूझा वण ट्रेल करना है 5 4 then आपकी जो मिडिल फिंगर होगी आपने फिफ्ट फ्रेट पर सेकंड स्टिंग पर रखना है ओके फॉर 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 उसके बाद शिक्स रिंग फिंगर से six fret पर आना है third string है six then first finger से fourth fretbar four six okay guys five four five six four six five four five 5, 4, 5, 6, 4, 6 then आपने again क्या करना है 1st finger से 5th fret पर 2nd string पर आना है 2 time play करना है इसको 5 को 2 time play करना है 2nd string को then 7 2nd string वाली 7 नहीं होगी आपनी ring finger से पकड़ना 7 फिर आपने 5th को क्या करना है 2 time play करना है 3 time play करना है अगेन उसी को इसको 2 time play करने के बाद देखिए 7 अगेन आपने 5th fret पर 2nd string पकड़ी है 1st finger से इसको 3 time play करना है ओके गईस तो एक पार्ट यह आपका हो गया है कैसे 5, 4, 5, 6, 4, 6, 5, 5, 7, 5, 5, 5 एक पार्ट तो यह आपका clear हो गया है 5, 5, 4, फिर अगेन 5, 6, 6, 4, 6 ओके गईस यह 2 time play करेंगे सेम ऐसे चलेगा बस अंतर यह हो जाएगा आपका डिफरेंस यह हो जाएगा कि आप इसको 2 time play करेंगे पहले आपने 1st time play करी थी तेन आप इसको 2 time play करेंगे ओके अगेन 5th पर आपकी middle finger second string 6, 4, 6 देन अगेन आपने 5 पर आना है यह single time ही play होगा गाईस फिर 5, 4, ओके गाईस 5, 4, खतम ऐसे हो गया है 5, 4 एक बार play करके दिख लिए सुरू से ओके तो last में जो वाला 4 होगा यह 3 time play होगा ओके गाईस यहापे भी 3 time play होगा था then end भी 3 time play होगा ओके first वाले में भी end में 3 time play होगा और यह भी end में 3 time play होगा ओके गाईस आपको अगर समझ में नहीं आया है तो आप मेरे को facebook में message भी कर सकते हैं whatsapp में भी message कर सकते हैं whatsapp में भी कर सकते हैं तो यह तो था आपका intro part and then इसके बाद आते हैं chords पे okay guys A major F sharp minor D major and E major okay guys chords उपर भी आती रहेंगी then इसके बाद देखते हैं rhythm guys rhythm कैसे चल रही है rhythm देखते हैं पहले एक audio play करके देख लेते हैं कैसा चल रहा है उसमें then मैं आपको उसके बाद rhythm play करके बताता हूं E major Okay guys तेरे ख्यालों में गुजरता है दिन मेरा जाने तू जाने ना आशिक हूं मैं तेरा Okay guys इसमें क्या होगा A and F sharp minor A and F sharp minor Okay guys Single single stroke देने आपने कोई rhythm नहीं देने है क्योंकि simple ही है Okay guys A and F sharp minor A and F sharp minor Then उसके बाद D Okay guys Okay guys Okay guys B and E major Okay guys Then इसके बाद गाना rhythm स्टार्ट हो जाएगी Okay Okay guys Then A major Then E major Okay Inni soni tu Lगे क्यों मैंनू मैं तेरा हो गया Banja मेरी तू Banja मेरी तू पर क्या करना है Banja मेरी तू एकदम से F sharp minor पर आ जाना है Banja मेरी तू और इसमें rhythm guys Rhythm है Down Up Up Down Up Up Down Up Up Down Up Up Down Down Up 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 Down Up Up Down Up Up Down Up Up Down I am Description box में भी लिख दूँगा guys Rhythm कैसे है Chords कैसे है Okay Then आगे देखते है कैसे चल रहा है Okay guys सारे गाने में ऐसे ही चल रहा है better सुरू में जैसे बोलता है तेरे ख्यालों में Then लडकी वाला पार्ट जो आता है उसमें भी same chord रहेंगे Then जो आता है सारी रात याद आये तेरी उसमें D and E major लग जाएगा Okay guys मैं आपको आगे दिखा देता हूं song के साथ करें उसमें लोग तो यह काई F sharp major D major Then again B major आगे गाइज ने गाइज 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 तो यह था आपका सॉंग पूरा अगर आपको और भी सॉंग सीखने है गाइज तो प्लीज कमेंट कीजिए कमेंट सेक्षन में जाके कि हमको यह गाना सीखने है मैं आपकी हेल्प करूंगा उस गाने को इजी लेसन बनाने ही कोशिश करूंगा अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए ओके गाइस तो एंपाइस सकती है तो झाल सुन थाथ में नहीं है स्ञाने ही में आपकी गाले इसक कीजिए बारे आपकी नहीं है खवस्काइब लाइसि जिर प्लीज रख्लीजिए ककला मत शाक्यारे यह फसकि परिया है